Hello my dear friends and welcome you all again to civil engineering adda. Myself GS Naruka with an experience of more than 5 plus years in civil engineering. आप सभी का इस वीडियो में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, हम सभी घर में plaster जरूर करते हैं और एक अच्छा plaster घर को बहुत ही ज़्यादा मजबूत बनाता है, उसकी दीवारों को बहुत ज़्यादा मजबूत बनाता है। तो अच्छा plaster करना बहुत ज़रूरी है और अच्छे plaster के लिए उस plaster में कितना क्या मिलाना है, सीमेंट कितना मिलाना है, सैंड कितना मिलाना है, पानी कितना मिलाना है, ये सब का ख्याल रखना बहुत ज़्यादा जरूरी है। तो आज इन्हीं का कैलकुलेशन मैं आपको बताऊंगा कि अगर जब भी आप घर में plaster करवाते हैं तो उस समय जो मसाला बनता है, जो मोर्टार, जिसे क्या, क्या कहते हैं टेक्निकल टर्म में, मोर्टार जो बनता है, प्लास्टरिंग जो मटेरियल बनता है, उसमें कितना कितना रेशियो, क्या क्या मटेरियल होना चाहिए। तो दोस्तों, एक मोर्टार बनाने के लिए सबसे पहले उसमें जो मेन इंपॉर्टेंट आइटम है वो है सीमेंट। ये देखिए यहाँ पर यह है सीमेंट, प्लस उसमें हम मिलाएंगे सैंड, एक अच्छा वाला उसमें सैंड मिलाएंगे और सैंड के साथ उसमें जैसे ही हम पानी मिलाएंगे हाइड्रेशन स्टार्ट हो जाएगी और जिससे कि हमारा क्या बन जाएगा, हमारा मोर्टार बन जाएगा। इस कैलकुलेशन में आप सबसे पहले ध्यान रखेंगे कि सीमेंट का जो डेंसिटी है वो कितना है। डेंसिटी क्या होती है वो मैं आपको बता दूं कि जब आप एक मीटर क्यूब में, एक मीटर क्यूब में अगर देखिए आप इस तरह का एक टैंक बनाते हैं, इस तरह का आप एक टैंक बनाते हैं और जिसकी लंबाई कितना है एक मीटर, ठीक है, ऊंचाई एक मीटर और उसकी चौड़ाई भी एक मीटर, मतलब एक मीटर चौड़ा, एक मीटर ऊंचा, एक मीटर लंबा। अगर एक क्यूब बनाते हैं, एक बॉक्स बना रहे हैं जिसमें बराबर बराबर उसकी लंबाई, ऊंचाई और चौड़ाई है, अब अगर उसमें सीमेंट भरेंगे या कोई भी मटेरियल उसमें भरेंगे तो उसमें उसमें कितना आ जाएगा, उसी को उसकी डेंसिटी बोलेंगे। डेंसिटी क्या होती है? डेंसिटी होती है मास अपॉन वॉल्यूम, मतलब इस वॉल्यूम के अंदर कितना वजन आ जाएगा। तो जो सीमेंट का होता है वो कितना होता है, one four four zero K G पर मीटर क्यूब, मतलब एक मीटर क्यूब में चार सौ चौदह सौ चालीस के जी सीमेंट आ जाएगा। वहीं सैंड कितना आएगा, सैंड देखिए सैंड की क्वांटिटी अलग अलग होती है। अगर नॉर्मल ड्राई सैंड है, लूज सैंड है, तो ये आता है चौदह सौ पचास के जी। कितना, चौदह सौ पचास के जी। अगर थोड़ा सा भी ड्राई सैंड है तो ये सोलह सौ के जी हो जाएगा। अगर ये वेट है, गीला सैंड है, तो वहां उन्नीस सौ से लेके दो हज़ार तक हो जाएगा, ठीक है। और वेट में पैक्ड, एक पैक्ड भी रहता है कि भाई ये अच्छे से कॉम्पैक्ट है सैंड, तो हम तो लूज सैंड लेंगे, ठीक है। तो उसका हम डेंसिटी क्या मान रहे हैं यहाँ पे चौदह सौ पचास। आप यहाँ पे पंद्रह सौ सोलह सौ तक के आसपास भी ले सकते हैं, इससे कोई ज़्यादा इशू नहीं होगा। वाटर की डेंसिटी आपको पता ही है कि थाउजेंड के जी पर मीटर क्यूब होती है, मतलब वो लीटर में निकालते हैं तो वो K G approx equal to litre, okay. तब जाके हमारा मोटर बनेगा। और यहाँ पर हम जो कैलकुलेशन करेंगे वो एक three metre by three metre wall का करेंगे। कितना, जो, जो एक दीवार अगर हम लें जिसको तीन मीटर ऊंची है और तीन मीटर चौड़ी अगर दीवार है, उसका हम यहाँ पे कैलकुलेशन करने जा रहे हैं, ओके। और उसका एक साइड का plaster, किस किधर का, एक साइड का plaster याद रखिएगा। तो इसका जो एरिया होगा वो कितना होगा, Three into three equal to nine metre square. इस वॉल का एरिया कितना हो जाएगा, नाइन मीटर स्क्वायर। और जो हम मिक्स रेशियो लेंगे, कितना सीमेंट और कितना सैंड मिलाना है, वो हम यहाँ पे लेंगे। जो अच्छा क्वालिटी का plaster बनता है वो वन बाई फोर में बनता है। हाँ, अगर आप सीलिंग का plaster, छत का plaster करने जा रहे हैं तो वन बाई थ्री का रेशियो ले सकते हैं। ओके, आपका अगर नॉर्मल plaster है कहीं पर भी जहां पर ज्यादा इंपॉर्टेंस नहीं है तो वहां पर वन बाई फाइव का रेशियो भी ले सकते हैं। या हम यहाँ पे एवरेज लेके चलेंगे वन बाई फोर का रेशियो। ओके, जिसमें वन पार्ट सीमेंट रहेगा और फोर पार्ट क्या रहेगा, सैंड रहेगा। ठीक है, dry volume equal to wet volume. आपको मैंने पिछले एक कैलकुलेशन में भी बताया था, एम ट्वेंटी ग्रेड जो हम concrete की कैलकुलेशन कर रहे हैं कि वहां पे जब भी हम इनमें क्या करते हैं, जो वॉल्यूम लेते हैं, मतलब सैंड ले, सैंड लिया और सीमेंट लिया, जब उसमें पानी मिलाएंगे तो उसका जो वॉल्यूम है, घनत्व है, वो कम हो जाएगा। तो कितना कम होगा वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे जो कॉन्स्टेंट फैक्टर लेते हैं वो लेते हैं one point three five, one point three five मतलब जो ड्राई वॉल्यूम है वो ज्यादा लेना पड़ेगा, उसमें जब पानी मिलाएंगे उसके बाद जितना हमें चाहिए उतना वेट वॉल्यूम बचेगा। तो इसका जो कांस्टेंट हम लेते हैं वन पॉइंट थ्री फाइव, ऐसा क्यों होता है? क्योंकि देखो सैंड के अंदर, सीमेंट के अंदर पोर्स होते हैं, छोटे छोटे वॉइड्स होते हैं। तो जब सैंड में, अ, सीमेंट मिलाएंगे तो सैंड के जो पोर्स हैं उनके बीच में कौन आ जाएगा, उनके बीच में सीमेंट आ जाएगा, तो उसमें वॉइड्स क्या रहेंगे, जो पोर छेद रहेंगे वो क्या है, वो कम हो जाएंगे। तो कितना कम हो जाएंगे, थर्टी फाइव परसेंट से वो कम हो जाएंगे। ओके, तो इसीलिए वेट वॉल्यूम कितना होगा, one point three five, sorry dry volume कितना होगा, one point three five into wet volume. और प्लास्टर की थिकनेस हम कितना एज्यूम कर रहे हैं, जब देखिए घर के अंदर की plaster आप कर रहे हैं तो मिनिमम आप बारह एम एम का plaster रखिए, कितना, बारह एम एम का plaster रखिए। और आउटर का कर रहे हैं तो बीस एम एम का plaster रखिए, कितना, बीस एम एम का। तो यहाँ पे हम कितना मान के चल रहे हैं, ट्वेल्व एम एम कैलकुलेशन के लिए हम लेके चल रहे हैं। ट्वेल्व एम एम इक्वल टू कितना, zero point zero one two metre cube. Metre cube में क्यों कर लिया, क्योंकि सभी चीजें हम मीटर क्यूब, मीटर में ले रहे हैं। ओके, तो अब वॉल्यूम क्या हो जाएगा, plaster का वॉल्यूम, ठीक है, टोटल। तो देखो area into thickness, area into thickness, तो nine into zero point zero one two equal to zero point one zero eight metre cube, ये हो जाएगा इसका वॉल्यूम कि इतना हमें बनाना है अपना क्या, plaster का मटेरियल। लेकिन इसमें आप एक चीज और याद कीजिए, जो, जो वॉल है, जॉइंट वगैरह भी होते हैं, ईंटों के ईंटों के बीच में क्या होते हैं, जॉइंट्स होते हैं, गैप्स होते हैं उनमें, तो उनको भी कई बार भरना पड़ता है। तो उसके लिए हम ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा लेके चलते हैं, कितना, ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा लेके चलते हैं, ठीक है, टोटल का। तो zero point one zero eight plus twenty percent of zero point one zero eight, जब ये आप निकालेंगे तो ये आएगा zero point one two nine six metre cube, कितना, zero point one two nine six metre cube. अब ये तो हो गया वेट वॉल्यूम। भाई जब हम लगाएंगे तो वो गीला करके ही तो लगाएंगे, तो ये हमने वॉल्यूम जो निकाला है वो किसका निकाला है, हमने गीले मटेरियल का निकाला है, ठीक है, वेट, वेट का वॉल्यूम निकाला है। अब हम ड्राई वॉल्यूम कितना होगा, जो आप यहाँ पे देखिए ये देख चुके हैं वन पॉइंट थ्री फाइव, तो ड्राई वॉल्यूम यहाँ पे हो जाएगा one point three five into wet volume. तो वेट वॉल्यूम कितना था, zero point one two nine six, तो ये आपका कितना आया, zero point one seven five metre cube, मतलब इतना मटेरियल हमें बनाना है zero point one seven five. इतना आपको समझ में आया हमने क्या एग्जाम्पल लिए, कैसे क्या किया।
अब एक्चुअल में हम जाएंगे कि सीमेंट कितना लगेगा और सैंड कितना लगेगा। तो सीमेंट कितना लगेगा, सीमेंट है एक पार्ट, सीमेंट कितना एक पार्ट, और मिक्स रेशियो हम क्या ले रहे हैं एक बाई चार का, एक बटे चार का हम ले रहे हैं। तो मिक्स रेशियो का टोटल सम कितना होगा पांच, मतलब पांच पार्ट में से एक पार्ट किसका रहेगा सीमेंट का, पांच पार्ट में से एक पार्ट किसका रहेगा सीमेंट का। तो सीमेंट का जो कैलकुलेशन करेंगे वन बाई फाइव, पांच में से एक पार्ट सीमेंट का रहेगा, इनटू जो उसका ड्राई वॉल्यूम है कि हम किस वॉल्यूम के लिए कैलकुलेट कर रहे हैं, तो वो कर रहे हैं zero point one seven five के लिए कैलकुलेट कर रहे हैं। तो one divide by five, zero point one seven five, ये आ जाएगा हमारा zero point zero three five metre cube. तो इतना हमने सीमेंट लगाया, ठीक है, हमें इतना सीमेंट चाहिए मीटर क्यूब में। अब इसको अगर आपको केजी में करना है तो आप क्या करेंगे, वन डबल फोर डेंसिटी से इसका मल्टीप्लाई कर देंगे। तो जब वन डबल फोर जीरो से इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा फिफ्टी पॉइंट फोर के जी। तो एक बैग सीमेंट का कितना केजी का होता है, पचास किलो का होता है, और यहाँ पे कितना आ रहा है फिफ्टी पॉइंट फोर, तो मतलब अप्रोक्सीमेट एक बैग सीमेंट लग जाएगा एक तीन बाई तीन की दीवार को plaster करने में। यहाँ पे आपको ये अच्छे से समझ में आया। और देखो आपको यहाँ पे मैं यूनिट भी बता दूं कि ये केजी में कैसे आया, ये तो मीटर क्यूब में था, यहाँ पे मीटर क्यूब में था। तो देखो जो यहाँ पे हमने मीटर क्यूब था और जो डेंसिटी की यूनिट क्या होती है, केजी पर मीटर क्यूब होता है, तो दोनों को मल्टीप्लाई करें तो मीटर क्यूब से मीटर क्यूब बढ़ जाएगा, जो बचेगा यूनिट वो किसमें बचेगा, केजी में बचेगा। तो ये फिफ्टी पॉइंट फोर केजी आया। गॉट माय पॉइंट, ठीक है। नेक्स्ट सैंड कितना लेंगे, अब सैंड है चार पार्ट, या तो देखो ये काम करो कि एक पार्ट सीमेंट था, चार पार्ट सैंड है, मतलब चार गुना सैंड है, तो आप जो मीटर क्यूब में निकला zero point zero three five उसमें डायरेक्ट चार का मल्टीप्लाई कर दो, आपका सीमेंट की क्वांटिटी आ जाएगी। या फिर वही जो अपना सिंपल है कि भाई फोर डिवाइड चार पार्ट रहेंगे सीमेंट के, कि-, कितने में से, पांच पार्ट में से, और into zero point one seven five ये आपका ड्राई वॉल्यूम हुआ, इक्वल टू, तो यहाँ पे, अ, टोटल जब इनको करेंगे तो क्या आएगा zero point one four metre cube, ठीक है, मीटर क्यूब में आ गया। लेकिन इसको हमें, अ, किस में करना है, मैं केजी में कर देता हूँ, तो केजी में करेंगे चौदह सौ पचास से इसका मल्टीप्लाई कर दो, वही इसका डेंसिटी से मल्टीप्लाई कर दो, तो यहाँ पे आ गया दो सौ तीन केजी, दो सौ तीन किलो के आसपास आया। ओके, और इसको स्क्वायर फीट में, क्योंकि जब लली हम जो सैंड खरीदने जाते हैं तो वो कितना है, cubic feet, sorry square feet नहीं, क्यूबिक फीट में खरीदने जाते हैं, तो क्यूबिक फीट में कन्वर्ट करने के लिए हम क्या करते हैं, थर्टी फाइव पॉइंट थ्री वन का मल्टीप्लाई कर देते हैं। ओके, तो जब, जब थर्टी फाइव पॉइंट थ्री वन का मल्टीप्लाई करेंगे जीरो पॉइंट वन फोर में, तो आपका कितना आएगा, आपका आएगा four point nine four cubic feet. Got my point. तो इतना आप सैंड लगाएं, यूज करेंगे इतना, या आप केजी में लें तो दो सौ तीन केजी। तो आपको सीमेंट निकला है, सैंड निकला है, लास्ट वाटर कितना मिलाना है। तो देखो जो टोटल वॉल्यूम होता है, जितना जितना हम क्वांटिटी लेंगे, हमने जितनी सीमेंट की क्वांटिटी ली, जितनी सैंड की ली, दोनों को एडिशन करेंगे और उसका बीस परसेंट हम पानी लेते हैं एज अ थंब रूल कि हम कितना पानी लेंगे, बीस परसेंट। तो twenty percent of total और किसका, ड्राई वॉल्यूम का, किसका, ड्राई मटेरियल का, ठीक है, ड्राई मटेरियल मतलब ट्वेंटी परसेंट ड्राई मटेरियल करेंगे तो twenty percent, twenty by hundred percent को हंड्रेड में कर देता हूँ, ठीक है। और एडिशन कितना था, आ, हमारा जो सीमेंट था वो कितना था, पचास किलो हमने लिया, प्लस जो सैंड था वो कितना लिया, दो सौ तीन किलो लिया, तो फिफ्टी प्लस टू जीरो थ्री, या फिर इसको फिफ्टी पॉइंट फोर भी कर सकते हैं, मैं एग्जैक्ट अगर मान लो, तो इसका जो आंसर निकलेगा वो निकलेगा फिफ्टी पॉइंट सिक्स लीटर या पचास लीटर के आसपास। तो हमको पानी कितना लेना है, हमें लगभग पचास लीटर के आसपास पानी या फिफ्टी पॉइंट सिक्स लीटर के आसपास पानी लेना है। और इसको आपका सर ड्राई डेंसिटी, ओ सॉरी, इसको डेंसिटी से क्यों नहीं मल्टीप्लाई करेंगे, तो यार आपको पता है लीटर और केजी अप्रॉक्स बराबर होते हैं, ठीक है। तो चलिए अब फाइनल आपको इस टेबल में देख सकते हैं कि सीमेंट हमें एक तीन बाई तीन की दीवार बनाने के लिए, प्लास्टर करने के लिए अंदर से, इनसाइड से, क्योंकि इनसाइड का प्लास्टर कितना रहता है बारह एम एम और आउटर का प्लास्टर ट्वेंटी एम लेना है, तो यहाँ पे मैंने बारह एम एम का कैलकुलेशन किया है। तो तीन बाई तीन दीवार को प्लास्टर करने के लिए, और तीन बाई तीन की दीवार है मतलब ऐसे भी मान सकते हैं दस फुट बाई दस फुट, ये दस फुट चौड़ी दस फुट ऊंची दीवार को अगर हम प्लास्टर कर रहे हैं तो उसमें कितना मटेरियल लग गया, उसमें सीमेंट लगा एक बैग, ठीक है, सैंड लगा दो सौ तीन किलो या फिर four point nine four C F T cubic feet, C F T मैंने क्यूबिक फीट होता है, ओके। तो ये लगभग मान लीजिए पाँच क्यूबिक फीट, तो पाँच क्यूबिक फीट के आसपास क्या लगा, सैंड लग गया, और पानी कितना लगा, पचास लीटर के आसपास। ओके फ्रेंड्स, चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, थैंक यू वेरी मच.